Good morning my dear friends सब कैसे हैं? बहुत दिनों के बाद मैंने ये सवाल पूछा ना आप लोगों से। 2023 का आज सेकेंड जनवरी है <clears throat> और मैंने अपनी बेडरूम का जब दरवाज़ा खोला तो मुझे ये महाशय आज मिले। लगातार दो तीन दिन से मैं इनको देख रही हूँ, कभी मैंने इनका वीडियो नहीं बनाया, पर आज मैंने वीडियो बना ही ली। क्या पता कब ये फुर्र से उड़ जाए आसमान में। इतना सुंदर कबूतर मैंने तो कभी नहीं देखा। बिल्कुल वाइट रंग का कबूतर तो मैंने देखा है, पर इसकी पंख में और जो पूंछ वाला हिस्सा है ना, उसमें थोड़ी सी लाल रंग का शेड है। ये मुझे अनोखा लगा। और इसके पैर में ना कोई दो ना रबर बैंड जैसा या कुछ लगा हुआ है, जिससे मुझे समझ में ये आता है कि ये किसी का पालतू है। और रोज़ दो दिन, तीन दिन से मैं देख रही हूँ, ये जो ये छच्छा है, इसी के ऊपर आके बैठ रहा है। कल मैंने इसके लिए कुछ चावल के दाने दिए थे। यही सिर्फ़ नहीं आता, इसके साथ और भी जो ग्रे कलर की नॉर्मल कबूतर है ना, वो भी आते हैं, यहाँ बैठते हैं।
वाइट कबूतर को तो शांति की प्रतीक मानी जाती है है ना? पर मुझे और भी कुछ जानना था कि ये अचानक से वाइट कबूतर मेरे घर में क्यों आया है। तो इसके लिए मैंने गूगल में सर्च किया तो वहाँ से मुझे एक इंटरेस्टिंग फैक्ट पता चला कि अगर आपके कोई करीबी इंसान का मौत हो जाता है और आ, आप उनके लिए कुछ करते हो अच्छा तो वो वापस वाइट कबूतर के रूप में आके आपको संदेशा ये पहुंचाते हैं कि वो दूसरे लोक में यानी भगवान के पास बोलिए वो शांति से है। तो कुछ ही दिन पहले मेरे हस्बैंड गए थे मेरी ससुर जी का देहांत के बाद पिंडदान करने बिहार में गया में। गया प्रसिद्ध है पिंडदान के लिए। आ, उसका उसका बहुत सारी कहानियाँ हैं जो मैं आप लोगों को अभी नहीं बता सकती। बट वहाँ जाने के वहाँ से आने के बाद हमने इस कबूतर को देखा आते हुए और गूगल में जैसे लिखा हुआ था संदेश पहुँचाता है white pigeon तो मैंने देखा क्या ये सच है? क्या पता ये अंधविश्वास भी हो सकता है। बट आप किसी की <laughs> मतलब ऐसे चीज़ों में आप बिलीव भी नहीं कर सकते हो। बट मजबूरी में मैं बिलीव कर कर रही हूँ कि क्या पता कि वो हमें कोई संदेश देने के लिए आया है आ, कि मैं जहाँ हूँ मैं खुश हूँ मेरे ससुर जी जहाँ है वो खुश है शांति से है।
उस दिन के बाद मैं लगातार दो दिन चावल दिया इसी इसी जगह पर पर अब वो नहीं आ रहा है। पता नहीं क्या हुआ उसके साथ। देखिए, ये पूरा खाली है, चावल भी है, ग्रे कलर की पिजन भी नहीं आया है, ना ही वो वाइट कलर की पिजन है, कोई नहीं है, पर चावल पड़े हुए हैं यहाँ। तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि आपके मन में क्या विश्वास है वाइट पिजन को लेकर। और मुझे जानना है कि क्या मेरा जो जो मैं सोच रही हूँ, क्या वो सच है? कमेंट करिएगा ज़रूर, मैं आपके कमेंट के इंतज़ार में हूँ।